दोस्तों, आज मैं लेके आ गया हूं आपके लिए excel का एक बहुत ही बेहतरीन ट्रिक जिसमें हम सीखेंगे हम डेटा को एक्चुअल में Copy-Paste कैसे करते हैं। और अभी हम सीखेंगे मैनुअल और इसके बाद सीखेंगे डायनामिक। तो वीडियो पूरी देखना, आपको एंड टू एंड नॉलेज मिलेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास एक छोटा सा डेटा है जिसमें कुछ इंफॉर्मेशन है जैसे job role, education, rating, monthly income and so on. अब ये वाली जो इंफॉर्मेशन है हमें सेम डुप्लीकेट करना है सेकंड शीट पे। तो ये रहा शीट वन, मैं एक शीट क्रिएट करता हूं, इसका नेम शीट टू है। अब अगर शीट वन का डेटा हमें डुप्लीकेट करना है शीट टू में, तो हम आइडियली क्या करते हैं, मैं करता हूं इक्वल्स टू शीट वन में जाता हूं और पहले वाले सेल को सिलेक्ट करता हूं, एंटर, और ये आ गया हमारा जॉब रोल। इसी को अगर हम राइट की तरफ ड्रैग करेंगे तो मेरे सारे हेडर्स आ जाएंगे। इसी को अगर हम नीचे की तरफ ड्रैग करेंगे तो मेरे सारी इंफॉर्मेशन भी आ जाएगी। बट यहां पे देखिए, यहां पे ये जीरोस आ रहा है। अब ऑब्वियस सी बात है, इन जीरो को रिमूव करने के लिए हमें कुछ ना कुछ इस शीट में जो हमने रेफरेंस दिया है उसमें हमें फंक्शन लगाना होगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, मैं फिर से जॉब रोल्स में आता हूं, यहाँ पे F2 प्रेस करता हूं। अब ये आ रहा है शीट वन ए वन से, ठीक है। तो यहां पे हम एक इफ कंडीशन लगाएंगे। मैं बोलता हूं if this is equals to zero then blank, else हम सेम इसी वैल्यू को उठा के पुट कर देंगे। तो हमारे पास सेम यही है, शीट वन का रेफरेंस वन, इसी को मैंने यहाँ पे पुट कर दिया, ब्रैकेट क्लोज किया, एंटर किया, और इसी को अब हम राइट करके नीचे ड्रैग करते हैं। तो ये देखिए सारे के सारे जीरोस हट गए हैं। अब अगर हमारे शीट वन में कोई भी वैल्यू चेंज होती है, जैसे ये मेरा है, लेट्स टेक सेल्स एग्जीक्यूटिव, मैं सेल्स एग्जीक्यूटिव पेस्ट किया, ये है सिंगल, ये है बैचलर, इनकी रेटिंग इज वेरी गुड और इनका मंथली इनकम कुछ सेम है। अब मैं शीट टू में जाता हूं, ऑटोमेटिकली हमारा ये डेटा यहाँ पे रेफरेंस होने लग गया है। ये तो रहा जो हम मैनुअली करेंगे। जैसे अब इसी का एक और मैं ऑप्शन दिखाता हूं, जैसे ये शीट वन है, मैंने नई excel फाइल ओपन कर ली, इसको मैं साइड बाय साइड रखते हैं। अब इस excel फाइल का डेटा हमें दूसरे शीट में, वर्कशीट में चाहिए। जैसे ये देखिए मेरी वर्कशीट टू है, मैं सेम इक्वल्स टू प्रेस करूंगा और पहले सेल में डबल क्लिक करूंगा। जैसे ही मैं पहले सेल में डबल क्लिक करता हूं, अब ये देखिए बुक वन क्या है, बुक वन है इस वाले शीट का, मेरे वर्कशीट का नेम, इसका नेम है बुक वन, और ये रेफरेंस कहां से ले रहा है, शीट वन ए वन से। अब अगर इसी को मैं राइट में ड्रैग करता हूं और इसी को नीचे ड्रैग करता हूं, क्या ये मुझे इंफॉर्मेशन दे रहा है? जी नहीं, क्योंकि जब भी हम दूसरे किसी वर्कशीट में डेटा लेते हैं ना, तो वो हमेशा सेल को लॉक कर देता है। तो यहां से मैं ए वन से डॉलर हटाता हूं और अब मैं इसे राइट में ड्रैग करता हूं और नीचे ड्रैग करता हूं और ये देखिए सेम हमारे पास इंफॉर्मेशन आ गई है, बट अगेन हमें ये जीरो करने के लिए हमें यहाँ पे एक सिंपल इफ कंडीशन लगाना है। मैंने कहा if this is equals to zero then blank else, मैंने सेम यही रेफरेंस उठाया, कॉपी किया और यहाँ पे पेस्ट किया, मैंने ब्रैकेट क्लोज किया, एंटर। अब मैं इसे राइट और डाउन ड्रैग करूंगा और मेरी सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे आ चुकी है, सी विदाउट जीरो। तो ये तो रहा हमारा एक मैनुअल तरीका। अब हम सीखने जा रहे हैं इसको हम डायनामिकली कैसे Copy-Paste करें। तो जब भी हमें अगर डायनामिक करना हो तो हमें क्या करना है, सबसे पहले जो हमारा डेटा है, जो हमारा लिस्ट डेटा है, उसको हमें टेबल में कन्वर्ट करना है। इसके बहुत सारे बेनिफिट है, वो हम आगे देखने वाले हैं। मैं टेबल में कैसे कन्वर्ट करते हैं, मैंने डेटा को सिलेक्ट किया, मैं इंसर्ट में गया, यहाँ पे लिखा है टेबल, मैंने टेबल में करके my table as a header yes and okay किया। अब ये जैसे ही मेरा टेबल में कन्वर्ट हो गया, अब जैसे ही आप कन्वर्ट करोगे एट द टॉप आपको दिखाई देगा टेबल डिजाइन। अब टेबल डिजाइन के अंदर ना ये जो टेबल कन्वर्ट हुआ है इसका एक नेम असाइन हो जाता है। यहाँ पे देखिए टेबल वन। अब अगर इसका आपको नेम चेंज करना है आप कुछ भी लिख दीजिए, जैसे मैं लिखता हूं टेबल, मैंने लिख दिया टेबल फर्स्ट डेटा। अब, अब जैसे ही आप इसको कंप्लीटली सिलेक्ट करेंगे और वापस अपने टेबल में जाएंगे, इसका है टेबल फर्स्ट डेटा। सी, अब जब हमने ये टेबल में कन्वर्ट कर दिया, अब बहुत ही इजी है, हमने नई शीट ऐड करी, अब हमें वो टेबल का डेटा लेके आना है। तो यहां पे हमने इक्वल्स टू प्रेस किया, हमने उस टेबल का क्या नाम लिखा था, टेबल फर्स्ट डेटा। सी, जैसे मैं टेबल फर्स्ट डेटा देता हूं, टेबल फर्स्ट डेटा देने के बाद आपको स्क्वायर ब्रैकेट ओपन करना है। स्क्वायर ब्रैकेट जैसे ही ओपन करोगे ये आपको ऑप्शंस दे देगा कि आपको अब क्या लेके आना है, आपको सारा डेटा लेके आना है, डेटा लेके आना है, हेडर्स लेके आना है, क्या लेके आना है। मैंने कहा एक बारी ऑल डेटा ले आओ। मैंने ऑल डेटा किया, मैंने स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज किया और मैंने एंटर प्रेस किया एंड सी सारे का सारा डेटा आ चुका है। इसमें आपको कोई फंक्शन, कोई जीरो लगाने की जरूरत नहीं। यहां पे जैसे जैसे डेटा इंक्रीज होगा, लेट्स टेक मैंने इसको कॉपी किया, यहां पेस्ट किया और ऑटोमेटिकली आपको यहां पे डेटा दिख जाएगा। क्यों? क्योंकि ये हमारा टेबल फर्स्ट डेटा से सारा का सारा डेटा लेके आ रहा है। अब यहां पे तो हमने ऑल कॉलम्स किए, हमें ऑल कॉलम्स नहीं चाहिए, हमें कुछ कुछ लिमिटेड कॉलम्स चाहिए। जैसे हमें जॉब रोल चाहिए और मंथली इनकम चाहिए, ठीक है। अब हमको जॉब रोल चाहिए था और मंथली इनकम चाहिए था। पहले जॉब रोल को हम क्लोज करते हैं, अब हमें मंथली इनकम चाहिए। मैंने इसी को कॉपी किया, सेकंड वाले सेल में पेस्ट किया। अब यहां पे रादर देन जॉब रोल हम इसे लिख देंगे मंथली इनकम और स्क्वायर ब्रैकेट आपको क्लोज करना है, एंटर करना है and see job role and monthly income का डेटा आपके सामने आ चुका है। और ये डायनामिक है, जैसे आप यहाँ पे कोई भी चेंजेस करोगे, लेट्स टेक हम यहाँ पे मंथली इनकम को एक वैल्यू दे देते हैं बहुत बड़ी सी, ताकि एक अलग सा ही वैल्यू दिखाई दे। मैंने यहाँ पे 20 लाख का डेटा दे दिया। अब मैं शीट 3 में जाता हूं और ये देखिए ऑटोमेटिकली डायनामिकली ये नंबर्स अपडेट करता है। तो नेक्स्ट टाइम ऑनवर्ड्स कभी भी आपको अगर डेटा कॉपी करना है तो आपको नॉर्मल लिस्ट से कॉपी नहीं करना, उसको हमें टेबल में कन्वर्ट करना है फर्स्ट, उसके बाद आपको ये ऑप्शंस यूज करने हैं।
तो अगर आपको भी दोस्तों ये प्रैक्टिस के लिए शीट चाहिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मेरे साथ साथ प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आ गई होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, अपने कमेंट्स देना मत भूलना, और इस वीडियो को excel जो भी सीखना चाहे एंड टू एंड उन सभी के साथ शेयर जरूर करना।